अर्बन फार्मिंग के एक्सपर्ट Pravin Mishra. जी हाँ, आज मैं उन्हीं को अपने चैनल पर लेके आया हुआ हूँ। बहुत दिनों के बाद, बहुत लंबा गैप हो गया था, आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि भाई प्रवीण सर कहाँ चले गए। तो भाई आज प्रवीण सर को मैं पकड़ के लेके आया हूँ अपने इस चैनल पे और आज हम खास बात करने वाले हैं वाले हैं बालकनी Gardening के बारे में। तो कई लोगों की ये डिमांड आ रही थी कि हम फ्लैट्स में रहते हैं, हमारे पास बालकनी है, लेकिन हम उसमें Gardening कैसे करें, कौन से प्लांट्स लगा सकते हैं, कई तरह के क्वेश्चंस होते हैं। तो इन क्वेश्चंस को लेके हम पहुंच चुके हैं प्रवीण सर के पास और प्रवीण सर से डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि बालकनी Gardening कैसे करते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं, डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। बाकी चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं प्रवीण सर से और जानते हैं कि गा, बालकनी Gardening कैसे करते हैं।
सम्मानित नागरिकों नमस्कार, मैं Pravin Mishra आप सभी का स्वागत करता हूं और विशेष रूप से अनीश जी का भी स्वागत करता हूं।
Thank you so much sir, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे।
बहुत धन्यवाद। प्रकृति ही परमात्मा है और इस संदेश को हर घर में पहुंचाना है। इस पूरी कवायद को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें अनीश जी का साथ मिल रहा है और साथ में बहुत सारे पर्यावरण प्रेमियों का भी साथ मिल रहा है। हम लोगों का अब हौसला इस तरह से बुलंद हो रहा है कि मानो लगता है कि एक ही दिन में बहुत सारा परिवर्तन कर दिया जाए। कहना आसान है, करना काफ़ी मुश्किल है और चुनौतीपूर्ण कार्य को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। बहुत सारे पर्यावरण प्रेमियों का जब साथ मिलता जा रहा है तो मानो ऐसा लगता है कि हम अब अकेले नहीं हैं और इसी पड़ाव को लेकर पहुंचते हैं प्रत्येक घर में। तो हर घर में पर्यावरण से संबंधित कुछ न कुछ गतिविधि हो सके। शहरी क्षेत्र में चुनौती ज़्यादा है, खास करके अर्बन Gardening को अपने घर में करना और ज़्यादा चुनौतीपूर्ण कार्य भी है। लिहाजा ये बात करते हैं कि यदि हम लोग प्रत्येक घर का जो सपना देख रहे हैं जहाँ पर बगिया सजी हो, तो ये अपने आप में ही एक बहुत ही चैलेंजिंग और चुनौतीपूर्ण कार्य होगा। लेकिन हम लोग इन चुनौतीपूर्ण कार्य को लेकर भी चाहते हैं कि कुछ न कुछ उन सारी तरकीब पर बात किया जाए जिससे कि आपकी समस्या का मोचन हो सके। और जब संकट मोचन आपका होता रहेगा, आप अपने बगिया को लेकर अपने छोटे से जगह में भी खुशहाल होते रहेंगे। इस टॉपिक को आज हम लोग लेकर प्रस्तुत कर रहे हैं, जो कि है बालकनी Gardening से संबंधित बहुत सारी छोटी-छोटी ऐसी बारीक बातें जिसको आपको ज़रूर से असर डालेगा। तो आइए बालकनी Gardening के बारे में आज चर्चा करते हैं विशेष रूप से। बालकनी Gardening की जो सबसे बड़ी चुनौती है वो है अर्बन बायोडाइवर्सिटी की कमी। और अर्बन बायोडाइवर्सिटी यदि नहीं है तो आपके घर में फूल और फूल से फल बनने वाली सब्जियां बहुत अच्छे तरीके से नहीं हो सकती है। लिहाजा हम लोग ये आप लोगों को बताना चाहेंगे कि यदि आप बागवानी कर रहे हैं, खास करके सब्जियों की फसल को लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आप लीफी वेजिटेबल्स में शिफ्ट हो सकते हैं। और लीफी वेजिटेबल्स का भी अपना एक बहुत बड़ा रेंज है, जिसमें आप साग प्लेट और चटनी प्लेट तो ज़रूर से बना लेते हैं। वहीं सैलेड के लिए भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें लीफी वेजिटेबल्स आपको मिल जाती है, जो कि आपका सलाद प्लेट भी कंप्लीट हो जाता है।
यदि इस रेंज को पूरी तरह से आप देखेंगे तो 100 से ज़्यादा भी रेंज आपके घर में मौसम के अनुसार अलग-अलग समय में उग सकता है। और उसमें आप सबसे आसान तरीका है पालक उगाना, मेथी उगाना, धनिया उगाना और मौसम के अनुसार जो कुछ भी आपको मिल रहा हो लीफी वेजिटेबल्स आप उगा सकते हैं। हरी पत्तीदार सब्जियों का अपना एक अलग से वर्चस्व है आपके खान-पान में और आपके किचन में भी वो डोमिनेट करता है। जब आप स्वास्थ्य को महत्व देते हैं, स्वास्थ्य को महत्ता देंगे तो आप देखेंगे कि ये ज़रूर से आप एक लीफी वेजिटेबल्स, चाहे वो साग के रूप में, चटनी के रूप में या सैलेड के रूप में लेते हैं तो बहुत सारी आपके शरीर में पोषक तत्व मिल जाता है। बात ये होती है कि आखिर बालकनी Gardening की शुरुआत कैसे की जाए। खास करके नए जो बागवान हैं वो कुछ ना कुछ प्रैक्टिस करते रहते हैं, तो बालकनी Gardening में सबसे पहले आप कोशिश कीजिए कि थोड़ी बहुत प्रैक्टिस कर लीजिए जिसमें आपकी बायोडाइवर्सिटी बन जाए और कुछ एक चीज़ें अच्छी लगने लगे। तो आप वहाँ पर कुछ एक ऐसे पौधे रख सकते हैं जिनको बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं है। कुछ पाम रख सकते हैं, कुछ सेकुलेंट रख सकते हैं और कुछ एक ऐसे फ्लावर्स रख सकते हैं जो कि पूरब से, दक्षिण से या फिर पश्चिम से, ईस्ट से, साउथ से और वेस्ट साइड से धूप लग जाए। धूप एक बहुत ही ज़रूरी अवयव है, खास करके बागवानी के लिहाज से। सर्दियों के समय में इसकी महत्ता और ज़्यादा है। यदि धूप न मिले तो आप बागवानी के क्षेत्र में, खास करके बालकनी Gardening में बहुत ज़्यादा सफल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि धूप की रोशनी के बाद ही फूल आना शुरू हो जाता है। तो इस लिहाज से बात करें कि यदि आपका बालकनी कहीं ऐसे जगह में हो कि जहां पर बहुत ज़्यादा धूप नहीं आ रही है तो आप बहुत ज़्यादा बागवानी ना करें। लेकिन फिर भी आपको लगता है कि बागवानी कुछ एक करना चाहिए तो आपको प्लांट ग्रोइंग लैंप लगाना चाहिए, जिससे कि दिन के समय में कृत्रिम प्रकाश देकर आप अपनी बगिया को निहाल कर सकते हैं। Balcony Gardening से रिलेटेड और भी बहुत सारी कुछ ऐसी जानकारी है जिसको लेकर हम लोग अब उपस्थित हो रहे हैं, तो आइए अगले चरण में ये भी जानते हैं। बालकनी गार्डन में ये देखा जाता है कि आपका छत के ऊपर में कैनोपी लगा होता है जहाँ पर बालकनी प्रोटेक्टेड है और रात में चांद की रोशनी नहीं लगती है। वहीं ड्यू फैक्टर भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। खास करके पौधों के लिहाज से यदि पौधों की बात करें तो नॉरिशमेंट का जो समय होता है वो होता है रात्रिकालीन, और पौधों में जब नन्ही नन्ही ओस की बूंदें लगती है तो पौधों का अपना सौंदर्य बढ़ जाता है। सूर्य का प्रकाश जहां पौधों को गति प्रदान करता है, वहीं चांद की रोशनी में पौधों का सौंदर्य होता है। तो ऐसे ही कुछ लेकर विचार हम लोग उपस्थित होते हैं कि आपके पौधे भी अच्छे चलने चाहिए, पौधे सुंदर और स्वस्थ भी दिखने चाहिए। तो आप ज़रूरी है कि कुछ एक ऐसे जगह जहां पर ड्यू फैक्टर नहीं है तो आपको बालकनी में बहुत ज़्यादा कुछ लगाने से बचना चाहिए, खास करके ऐसे पौधे जिनका ड्यू फैक्टर बहुत ज़्यादा काम करता है। और उनमें से हम लोग बात करें तो समर सीजन में और रेनी सीजन में ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है। वहीं बारिश के समय में भी और इसके बाद बारिश के बाद सर्दियों का समय जब शुरू होता है तो शुरुआती दौर में भी ड्यू फैक्टर काम करता है। लेकिन बहुत ज़्यादा जब सर्दी हो तो उस समय में यदि आप बालकनी में कुछ एक पौधे रखे हैं तो आपको बालकनी में भी कुछ न कुछ व्यवस्था, कुछ न कुछ इंतजामात कर देनी चाहिए, जिससे कि बहुत ज़्यादा ठंड नन्ही नन्ही बूंदें बनकर बालकनी तक भी न आए। बालकनी Gardening की जब बात हो रही है तो इस बारे में ये बताना ज़रूरी है कि बालकनी Gardening में आपको न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। खास करके यदि हम पौधों को लगा रहे हैं तो पौधों में प्रत्येक 15-15 दिन के अंतराल पर खाद देना और इसके साथ-साथ लिक्विड फॉर्म में भी कुछ न कुछ न्यूट्रिएंट वैल्यू को ऐड करना ज़रूरी है। जैसे कि यदि हम बात करें तो 15-15 दिन के अंतराल पर आप 5-5 प्रतिशत सॉइल मिक्स डालिए और इसके 7 दिन के अंतराल के बाद आप बायो एंजाइम लिक्विड फॉर्म में डालना शुरू करते हैं। बायो एंजाइम का भी एक बहुत बड़ा रेंज है, खास करके घर से निकलने वाले कचरे की हम लोग यदि बात करें तो बहुत सारे ऐसे बायो एंजाइम बन जाते हैं हमारे पास जो कि अलग-अलग समय में पौधों में अलग-अलग इम्पैक्ट डालता है और पौधों की ज़रूरत के अनुसार ये बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है। इस लिहाज से बात करते हैं कि यदि हम लोग नए गार्डनर से ये बात कर रहे हैं तो उनको शुरुआती दौर से ही कुछ एक ऐसा किचन वेस्ट का यदि लिचिट का फर्टिलाइज़र बना रखा है तो उनको डालना ज़रूरी है शुरुआत में, लेकिन ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा महक और दुर्गंध भी दे सकता है। तो लिहाजा यहाँ पर हम लोग एक तरकीब देते हैं कि आपको सिट्रस पील का बायो एंजाइम या फिर एलोवेरा का बायो एंजाइम, इन सभी चीज़ों को लेकर यदि आप आगे बढ़ते हैं तो बालकनी में भी सुखद एहसास होता है और आपकी एक और बगिया अच्छी चलती है, दूसरी ओर पौधों को पोषण मिलता है और तीसरी ओर यदि हम बात करें तो आपके बालकनी में भी यदि कोई आपके मेहमान पहुंचते हैं तो देखकर काफ़ी निहाल हो जाते हैं। Balcony Gardening की शुरुआत करने के साथ ही आपका ये प्रैक्टिस शुरू हो जाता है कि हम अपने घर से निकलने वाले कचरे को कंट्रोल करें, बायो एंजाइम बना लें, कुछ कंपोस्ट बना लें और वहीं दूसरी ओर यदि हम बात करें तो आप जब एक छोटे से जगह में सफल हो सकते हैं तो आपका सपना और ज़्यादा बढ़ता है और आप उसके बाद कहीं भी जगह में, किसी भी जगह में यदि बालकनी से संबंधित अपने पूरे डेरा को लेकर आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि वहाँ एक बहुत ही बड़ा कोई जगह आपके लिए इंतज़ार कर रहा होता है। इससे संबंधित और भी बहुत विशेष बातों को लेकर हम लोग समय-समय पर उपस्थित होते रहेंगे, लेकिन आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको ये टॉपिक अच्छा लग रहा हो तो आप अपने आस पड़ोस के लोगों को भी ये शेयर कर सकते हैं और जो लोग ये बोल रहे हैं कि हमारे घर में किसी भी तरह की Gardening की कोई संभावना नहीं है तो आप ज़रूर से संपर्क कर सकते हैं। आप सभी का बहुत धन्यवाद। पुनः मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बहुत ध्यान से रहिएगा। Thank you very much, take care और नमस्कार।
नमस्कार। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स के में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आ गया भाई तो अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए, क्योंकि वो भी Balcony Gardening कर सके। बाकी वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।